लेकिन जनाब अगली बात यह है कि रजिस्ट्रेशन एक साइट पे, अब मैं कौन हूँ और मैं किस तरीके से आपको इस Python ka chilla के अंदर पढ़ाने वाला हूँ, मेरा इंट्रोडक्शन क्या है और मैं किस तरीके से Python को सिखा रहा हूँ या मेरा क्या एक्सपीरियंस है जिसकी बेस पे आपको लगना चाहिए कि नहीं भाई ये इंस्ट्रक्टर ठीक है, इसी से सीखना है। चलिए उस पर थोड़ी सी गुफ्तगू करते हैं। सबसे पहली चीज़, who am I? Of course अपने इंस्ट्रक्टर को जानना ज़्यादा ज़रूरी होता है। अगर आप लोगों में से कई लोग मुझे नहीं जानते तो उन लोगों के लिए एक नाम काफ़ी होगा कि अगर आपने Python ka chilla का नाम सुना है, so this is only me who started this thing, और baba aammar मेरा ही नाम है, लेकिन you can also see me here. मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद अम्मार तुफैल है, इंस्ट्रक्टर हूँ, डेटा साइंटिस्ट हूँ, जर्मनी में काम कर रहा हूँ, data science इन बायोलॉजी के अंदर मैं काम कर रहा हूँ जिसको हम बायोइन्फॉर्मेटिक्स भी बोलते हैं। मैरी क्यूरी पीएचडी मैंने की है इटली एंड जर्मनी से, और मेरे पास टाइटल है डॉक्टर और का। Data science इन एग्रीकल्चर मेरी बेसिक डिग्री का जो टाइटल था, आप ये समझ सकते हैं। One thing you should keep in mind कि मैरी स्कोल्डोस्का क्यूरी एक्शंस एक अच्छी खासी प्रेस्टीजियस डिग्री है या प्रेस्टीजियस स्कॉलरशिप है, और उसका मैं एल्यूमिनस भी हूँ। प्लस हमने काफ़ी लोगों को हेल्प आउट किया है कि आप किस तरीके से स्कॉलरशिप गेन कर सकते हैं। And believe me, Python and R दोनों में से कोई एक लैंग्वेज सीख के आप इस स्कॉलरशिप को टारगेट कर सकते हैं, या पीएचडी का स्कॉलरशिप है। मैंने अपनी रिसर्च जो की है वो starting from Thailand, Taiwan, Pakistan of course, Italy, Germany, UK, USA, Austria, Belgium, France, Canada, there are many other countries जहाँ पे मैंने अपनी रिसर्च की और अपनी रिसर्च को पब्लिश किया या वहाँ पे प्रेजेंट किया। सो द थिंग is कि मैं रिसर्च बेस्ड डेटा साइंटिस्ट हूँ। अगर आपको लगता है कि मैं इंडस्ट्री के साथ लिंक नहीं रखता तो एक बात याद रखिएगा, अगर गूगल का नया एल्गोरिथम आया, किसी ने रिसर्च करके उस एल्गोरिथम को डेवलप किया है, then वो एल्गोरिथम मार्केट में आया। ओपन ai का जो चैट जीपीटी है, किसी ने उस पर रिसर्च की है, then वो मार्केट में आया। समझ रहे हैं बात को? तो मैं यूटिलाइज करने वाला कम, बनाने वालों में से ज़्यादा हूँ। You can say कि जब हम लार्ज लैंग्वेज मॉडल की बात करते हैं, फाइन ट्यून करना और उसको किसी एक टॉपिक पे लेके आना, that's my task. और अगर आप नहीं जानते तो मैंने 2021 के अंदर Python ka chilla स्टार्ट किया था, जिसका नाम था baba aammar, अमार के साथ Python ka chilla विद baba aammar। और ऑफ कोर्स मैंने जानबूझ के अपने आप को बाबा बोला, और अल्हम्दुलिल्लाह दाढ़ी पहले ही थी, बाल लंबे रख लिए तो लोगों ने समझना शुरू कर दिया बाबा चिल्ले वाला है। सो, जो मर्ज़ी कहें, जो मर्ज़ी सुने, Python ka chilla अगर आप मेरे साथ कर रहे हैं और आप मुझे बाबा भी कह सकते हैं, no worries for that, sir कहने की कोई ज़रूरत नहीं है। So from there I got this title baba aammar के साथ। सो मेन वाइल उस वक्त मेरे पास सब्सक्राइबर्स बहुत कम थे, अब तो अल्हम्दुलिल्लाह 167 के करीब होने वाले हैं के में, और यूट्यूब पे काफ़ी लोग जो हैं वो पहले से सुन रहे हैं। So there are many, like I would say more than 5 million people जिन्होंने अभी तक सुन लिया है। तो मेरी जो लेक्चर्स हैं वो more than I would say 1800 lectures uploading हैं यूट्यूब के ऊपर, जिसको हम एक्सप्लोर भी करेंगे और आपको मैं बताऊंगा अभी।
मैंने एक्सेल से लेके Python से लेके एसक्यूएल से लेके आर से लेके cloud computing, computer vision, deep learning, machine learning, artificial intelligence and there are many other things जो मैं पढ़ा चुका हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह उसमें एक्सपीरियंस भी है। सो, अगर आप ये सोचें कि मैं कौन हूँ और मैं क्यों आपको पढ़ा रहा हूँ, तो आप सिर्फ एक दफ़ा यूट्यूब पे जाके लेक्चर्स को गो थ्रू कर लीजिएगा, मतलब देखिए ना सारे बैठ के, लेकिन एक दफ़ा उनको एक दफ़ा समझ लीजिएगा कि ये बंदा किस तरीके से कितनी कंसिस्टेंसी के साथ चल रहा है। और यहाँ पे मैं एक बात कहूँगा कि इस कोर्स के अंदर कुछ ना सीखें आप, कंसिस्टेंसी इंशाल्लाह आप सीख जाएंगे, कंसिस्टेंट रहना सीख जाएंगे। ठीक हो गया। और अगर रिसर्च प्रोफाइल की बात की जाए तो अ, मेरे पास जो एच टेन इंडेक्स है, आई टेन इंडेक्स है, वो फोर्टीन एंड फिफ्टीन है and around nine fifty five citations है मेरे रिसर्च पेपर्स की। अगर आप यहाँ पे जाके मेरा नाम लिखेंगे गूगल स्कॉलर पे, you will find me over there. ये था जी कुछ मेरा इंट्रोडक्शन। इसके अलावा ओरिजिनली मैं फैसलाबाद से हूँ, तो बड़ा ਤੁਹਾਡਾ ਡੱਡੂ ਚਾਰਜਰ ਵਰਗਾ ਮੂੰਹ है, you can understand what I am saying. नहीं समझ आई तो एक बात बता देता हूँ, फैसलाबाद में लोग जो है वो थोड़े से फ़नी होते हैं, जुगते शुगते मारते हैं, और हमारे लेक्चर के अंदर जुगते तो मैं नहीं मारता, लेकिन ऑन the other side आपको एग्जाम्पल्स ऐसी मिलेंगी जो बहुत ही कमाल होने वाली हैं। मीन्स टू से पकौड़ों समोसों की एग्जाम्पल से हम स्टार्ट करेंगे, नान टिक्की से स्टार्ट करेंगे, रायता, चटनी, खरादिया, नाई, कैंची, उस तरह इस तरह की चीज़ों से हम स्टार्ट करेंगे। सो कीप इन माइंड कि हमारी एग्जाम्पल्स के अंदर अगर आपको ट्रेडिशनल टच मिलता है तो आपको इंशाल्लाह जल्दी समझ आ जाएगी। ठीक हो गया। अब देखते हैं कि ठीक है जी, सब कुछ ठीक चल रहा है, एवरीथिंग is going fine, अब आगे क्या? ठीक है जी, आपके बारे में हमें पता चल गया, अब हम क्या करें, किस तरीके से जो चीज़ें हैं उनको और ग्रैप्स करें। तो उसके लिए मैं अब आपको बताने वाला हूं कि आपको कितनी देर मेहनत करनी पड़ेगी in order to achieve these all things. Let's see कि किस तरीके से हम उस मेहनत को लेके आते हैं।